आज हम आपको बनाना सिखाएंगे तिल की गजक जो जाड़ों में लोगों को बेहत पसंद होती है और ये खाने में भी बेहत स्वादिस्ट होती है पहले आप एक पैन में एक कप तिल लें जो की 100 ग्राम हैं आप इन तिल को कम आज़ पर 2-3 मिनट तक चलाएंगे फिर हलके से लाल हो जाने के बाद गैस को बंद कर दें फिर आप एक कडाई लें उसमें 100 ग्राम चीनी और 100 ग्राम गुड डालें गुड और चीनी की मात्रा एक समान होनी चाहिए गुड और चीनी में एक कप पानी डालें और तेज गैस पर पकाएं जब तक कि आपका गुड गाड़ा ना हो जाए तब तक आपको गुड को चलाते रहना है आपका गुड गाड़ा होने के बाद आप एक बरतन में घी लगा लें उसके बाद उस गुड को बरतन में डालकर फैला लें और हलका ठंडा कर लें और हलका सा गर्म रहने दें और आप अपने हातों पर भीगी लगा लें जिससे गुड आपके हातों में ना चिपके गुड का रंग हलका सफेद होने तक हमें गुड को कीशते रहना है सफेध होने के बाद आप इसमें तिल डालें और आजपास तिल लगा लें गुड और तिल को अच्छे से मिक्स कर लें फिर गजब को कूटने के लिए एक पत्थर लें उस पर गुड और तिल कूटें जब तक वे हलका कठोर न हो जाए पूटने के बाद इसे अच्छी शेप में काट ले अब आपकी तिल की गजक तयार है अब आप इसका स्वाद ले सकते हैं